Hey squad it's yo MSS squad is here और आज का ये वाला गेम प्ले बहुत ही ज़्यादा ओपी है, क्योंकि आज एक्चुअली में एक नहीं, दो दो POSEIDON आए हुए थे हमारे मैच में और इन दोनों के पास ग्लेशियर एम फोर सिक्सटीन भी थी और इनके साथ मेरी फाइट भी होनी थी। तो यहाँ पे ये दोनों मुझे भाव नहीं दे रहे थे तो मैं इन्हें पहले तो अपना सिग्नेचर आउटफिट पहना हुआ था, मैंने फिर POSEIDON पहना और इसके बाद मैंने इनका ध्यान खींचने के लिए ब्लड रेवन पहन के वो ब्लड रेवन का इमोट किया, जिससे पूरी की पूरी लॉबी को सुनाई देता है कि भाई साहब किसी ने तो सीटी बजाई है। तो इसके बाद मुझे एक POSEIDON का जो है तो ध्यान तो मिल गया, लेकिन दूसरा बोला वा, बोला वा, वाला POSEIDON बहुत दूर जा चुका था। एंड फाइनली ये आके मेरे पास खड़ा हुआ है एंड उसके बाद ब्लड रेवन मैंने पहन लिया एंड आज के इस वाले गेम प्ले में होने वाला blood raven versus two X Poseidon. लेकिन उससे पहले guys thank you so much हम लोग को, आप लोग देख सकते हो POPULARITY रैंकिंग में हम लोग टॉप थ्री पे आ चुके हैं और बहुत ही कम डिस्टेंस बचा है हैश टैग टू के लिए। देख सकते हो हमारे यहाँ पे हो चुके हैं 173 मिलियन जेट जो ये POPULARITY रैंकिंग में मिलते हैं आप लोग के, ये थर्टीन थाउजेंड हो चुके हैं, मतलब कि हमको सिर्फ और सिर्फ सेवन थाउजेंड जेट्स और चाहिए अठारह तारीख के पहले। एंड उसके बाद भाई साहब ROYAL PASS का GIVEAWAY जो एम फोर का होगा उसकी बारिश करने वाला हूं मैं। तो आप में से जिन लोगों ने भी अभी तक जेट वाली POPULARITY नहीं कलेक्ट की है तो आज एलन वॉकर का लास्ट डे है, तो जल्दी से इवेंट्स में जाओ, रिकमेंडेड में जाओ और जाके एलन वॉकर की POPULARITY कलेक्ट करके मुझे सेंड कर दो। आपको कैरेक्टर आईडी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर आप POPULARITY रैंकिंग में जाके हैश टैग थ्री में MrCyberSquad को सेंड कर सकते हो। और इससे होगा ये कि आप तो बहुत सारे लोग ROYAL PASS GIVEAWAY में पार्टिसिपेट कर ही लोगे, लेकिन मैं यहाँ पे रिसेंट और मैसेज बोर्ड से भी कई सारे लोगों को जो है तो UC और ROYAL PASS के लिए UC सेंड करता रहता हूँ हमेशा, पूरा दिन जब भी मैं फ्री रहता हूँ। तो यहाँ से तो बहुत सारे लोगों को रिसेंट और मैसेज बोर्ड से जो है तो POPULARITY UC and ROYAL PASS के लिए UC बहुत कुछ मिल जाएगा। साथ ही साथ आप लोग हमारे 300 स्पेशल ROYAL PASS GIVEAWAY में भी पार्टिसिपेट कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो मेक श्योर कि आप लोग मुझे एलन वॉकर की एंड फ्री वाली POPULARITY जल्दी जल्दी सेंड कर दो, क्योंकि हैशटैग CyberArmyOP रुकना नहीं चाहिए और हमको कुछ भी करके कल तक टॉप टू में आना है। अब बात करते हैं आज वाले इस गेम प्ले की। तो जैसा कि मैंने आप लोग को बताया स्टार्टिंग में कि आज हमारे मैच में एक नहीं दो दो POSEIDON X-SUIT आए हुए थे। तो पहले तो मैं ये मैच खेलने वाला था सिग्नेचर आउटफिट में मिस टोक्यो के साथ, आज हम काफी दिन के बाद खेल रहे हैं, लेकिन उसके बाद हमने पहन लिया अपना ब्लड रेवन, क्योंकि X-SUIT वर्सेस X-SUIT का मजा ही कुछ और है। एंड कमेंट्स में बताना जरूर गाइस कि आपका फेवरेट X-SUIT कौन सा है, POSEIDON, BLOODRAVEN या फिर फेरो। मेरा तो अभी फेवरेट जो है X-SUIT वो है ब्लड रेवन, then उसके बाद फेरो, then उसके बाद POSEIDON। POSEIDON फेरो में ऊपर नीचे होता रहता है। अब यहाँ पे मेरे साथ उतरी थी तीन, मतलब तीन बंदे और उतरे थे।
तो इस टीम के दो बंदे तो मैंने डाउन कर दिए, अब बचा हुआ आखिरी बंदा था जो कि सामने से मुझे जिसके फुट्स आ रहे थे। तो ये तो भैया सीढ़ियाँ चढ़ते में ही मारे गए।
फिनिश में
एंड इनका लास्ट टीममेट जो था वो ऊपर से आ रहा था। मुझे ये नहीं समझ में आया ये बंदा था या बॉट था, मुझे कुछ समझ में नहीं आया।
फिर से एक
आप लोग मुझे कमेंट्स में बताना। अब ये बंदा तो यहाँ से जंप करके भाग जाता है, उसके बाद मैं घूम के यहाँ पे आता हूँ इसके पीछे पीछे।
ओके भाई नहीं नहीं। आ रहे छोड़ो। खत्म करो सारे।
एंड इसी के साथ इस बंदे को मैं यहाँ पे नॉक फिनिश कर देता हूँ। एंड ये तीसरा बंदा था इस टीम का, इसका मतलब मैं समझ गया था कि अभी इनका आखिरी बंदा यहीं कहीं बचा हुआ है जिसे हमें ढूंढना था। और तभी मुझे यहाँ से उस लास्ट बंदे के फुट्स आते हैं। अब ये भैया शॉर्ट गन रीलोड करके आ ही रहे थे कि यहाँ पे इनकी पेटी बन जाती है।
मैं ले लो। हाँ ये लो मेरे पेन किलर
एंड इसी के साथ यहाँ पे स्कूल का पूरा का पूरा स्क्वाड वाइप हो जाता है। तो स्कूल में हम लोग स्क्वाड वाइप करने के बाद यहाँ से निकल के जाते हैं अपार्टमेंट्स की तरफ, और अपार्टमेंट्स में तो आप लोग को गन साउंड आ ही रहा होगा।
गो गो
अब यहाँ पे मैं लेफ्ट साइड जाता हूँ गाड़ी लेने के लिए, तब तक मिस टोक्यो राइट साइड से चली जाती है अपार्टमेंट की तरफ में, क्योंकि अपार्टमेंट में बंदे आपस में फाइट ले ही रहे थे।
चलो जल्दी आओ नहीं है चलो आओ ना। फाइट कर हाँ मेरे साइड से आना।
तो यहाँ पे मैं पहले तो आया इस साइड, और तभी पे मिस टोक्यो ने मुझे कॉल दिया कि उन्हें राइट साइड से एक बंदा दिख रहा है, तो मैं तुरंत
ओए ओ क्या बंदा दिख रहा है पता है मेरे को साइड से ना बंदा
Watch out!
ही भाग के उनके साइड जाता हूँ और तभी वो मार करती हैं इस वाली बिल्डिंग में बंदे हैं।
दिख रहा है ठीक है।
Watch out!
बिल्डिंग से मस्त बंदा दिख रहा है ओपन में। इस साइड से मेरे
अब यहाँ अपार्टमेंट्स में भाई दो से तीन चार स्क्वाड उतरी हुई थी, और तभी ये भैया मुझे पिस्टल से मारने का ट्राई करते हैं। मैंने इस बंदे को हल्का सा डैमेज दिया, लेकिन ए के एम थी तो एटलीस्ट ये फिफ्टी एच पी तो बचा ही होगा। लेकिन मैं यहाँ पे डायरेक्ट रश नहीं कर सकता था क्योंकि मुझे पता नहीं था कि यहाँ पे कितने बंदे बैठे हुए हैं।
मेरे बिल्डिंग में
तो मैं सीधे क्रॉस करता हूँ इसे और राइट साइड वाली बिल्डिंग पे आ जाता हूँ।
कवर चाहिए तो मैं देती हूँ। ओके। राइट में राइट वाले राइट वाले बिल्डिंग से भी बंदा है।
अब जैसे ही हम लोग यहाँ राइट साइड आए, हम पे ग्रेनेड आया और तभी हमें पता चला कि हमारी ऊपर वाली बिल्डिंग में भी एक पूरी की पूरी अलग से स्क्वाड जो है तो बैठी हुई हमारा वेट कर रही थी। तो यहाँ पे अब हम चारों साइड से फंस चुके थे क्योंकि हमारी सामने वाली बिल्डिंग में बंदे थे, बगल वाली बिल्डिंग में बंदे थे और साथ ही साथ हम लोग हमारे पास कोई भी व्हीकल नहीं था जहां से हम भाग के निकल पाए। मतलब यहाँ से जाना लिटरली इम्पॉसिबल था। उसी टाइम पे भाई ये सुनो आप, हिल पे भी बंदे आ चुके थे और ये पता नहीं आपस में कैसे कम्युनिकेट कर रहे थे, सिंगल सिंगल फायर करके।
पीछे देख।
अब ये बंदे मार रहे हैं, बॉट मार रहे हैं, लेकिन ये कुछ ना कुछ कर रहे थे। तो हम लोगों ने पीछे वाले बंदों को और राइट साइड वाले बंदों से ध्यान हटा के जो हमारे सबसे सामने की तरफ़ बंदे थे उन पे ध्यान लगा दिया।
Watch out! नेड़ मारो। नेड़ मारो।
अब यहाँ पे सामने वाला बंदा जो था ये यहीं पे बैठा हुआ था। मेरे पे सिर्फ़ एक ही ग्रेनेड था जिसका मैं सही से यूज़ करना चाहता था और जैसे मैंने ग्रेनेड खोला वो बंदा भाग के यहाँ से निकल गया।
अरे भोसड़ी वाला।
अब मैंने इस बंदे को डराने का ट्राई किया, उसके बाद मैं ग्रेनेड पीछे आके खोलता हूँ ताकि वो बंदा ग्रेनेड की आवाज़ सुन के पीछे ना भाग जाए। लेकिन यहाँ पे किस्मत खराब रहती है, जब तक मैं ग्रेनेड फेंकता हूँ ग्रेनेड ओवर कुक हो चुका था, या फिर कह सकते हो बंदा यहाँ पे था ही नहीं, वो पीछे जा चुका था और मेरा आखिरी ग्रेनेड वेस्ट हो चुका था।
मैं भी आ रही हूँ।
अब ऊपर वाली बिल्डिंग में अलग से घमासान फाइट चल रही थी, तो ये बिल्कुल सही टाइम था इस वाली बिल्डिंग के बंदों पे रस करने का। तो सीधे हम लोग इस बिल्डिंग पे आके रस कर देते हैं। अब हमारे पास ग्रेनेड वगैरह तो थे नहीं, कुछ स्मोक ही बची हुए थे। तो अब इस स्मोक का मैं कैसे यूज करता हूँ बस आप लोग देखते जाओ।
कितने बंदे हैं? कोई नेड़ की जा रहा है।
यहाँ पे क्या ही बाल बाल बचेगा इस, अगर यहाँ पे हमने स्मोक नहीं किया होता तो ये दोनों बंदे हमारी कब की पेटी बना चुके होते। तो ये बेचारे बड़ी देर से यहाँ पे बैठे हुए थे क्योंकि इनके पास गन वगैरह नहीं थी, तो इनकी तो किस्मत खराब थी। हमने इन पे रस कर दिया और इनकी यहाँ पे दोनों की पेटी बना दी। अब इन दोनों की पेटियां बनाने के बाद राइट साइड में बंदे थे और तभी ये बॉट अंकल आए हमें कुछ गोलियां और हीलिंग्स देने, लेकिन यहाँ पे सिर्फ इनकी लाश से हमें गोलियां ही मिली। तो इससे पहले कि वो बंदे ऊपर वाली बिल्डिंग के हमारे पता लगा पाते, मैंने सीधे क्या किया कि अपना पोजीशन चेंज कर दिया और मैं मिडिल वाले बिल्डिंग में आ जाता हूँ। अब ये जो ऊपर वाले बंदे हैं ये भाई इतने खतरनाक वाले यहाँ पे कैंप कर रहे हैं कि आप लोग पूछो मत।
भाई।
क्या कैंपर है पता है?
अब यहाँ पे ऊपर वाली बिल्डिंग पे चार बंदे बैठे हुए हैं लिटरली चार बंदे, और ये बंदे कब तक बैठे रहते बस आप देखते जाओ।
मेरे आते ही मेरे छुपते ही तीन लोग विंडो से पिक कर दिया मार दिया।
हम अपार्टमेंट्स आए, अपार्टमेंट्स में पूरा का पूरा फिनिश किया स्क्वाड्स को।
मैं डर गई गंदा वाली।
एंड उसके बाद भी ये बंदे
सुनो सुनो सुनो। या
Marked a location.
इसी वाली बिल्डिंग में Camp कर रहे थे।
Marked a
या
अब यहाँ पे पीछे की साइड एक बॉट था, मिस टोक्यो मार्क कर रही थी कि वहाँ पे एक
location.
बंदा है।
बॉट है, वहाँ पे चल के जो है तो मार सकते हैं उसको, उससे कुछ हीलिंग वगैरह मिल जाएगी हमें।
Marked a location.
और ये बॉट इतना
ऐसे क्यों
Watch out!
खतरनाक बॉट निकलेगा, किसी ने सोचा नहीं होगा। इस बॉट के चक्कर में आज कुछ होने वाला है बहुत ही ज्यादा खतरनाक। बस आप लोग वेट करो और आपको देखने के लिए मिल जाएगा। मैंने एम किया, ये कवर में चला गया।
थोड़ा वो दिख नहीं रहा है।
एंड उसी टाइम पे स्कूल के साइड से भी फायर होने लगा, जोन भी आ रहा था और ऊपर बंदे कैंप भी कर रहे थे, हमारे पास गाड़ी भी नहीं थी।
जोन आ गया क्या? देखो उधर बंदा है। इधर है अभी जल्दी आ जाओ।
तो यहाँ पे मिस टोक्यो ही क्रॉस करके इस बिल्डिंग में आ जाती है, तो मैं भी जल्दी से इस बिल्डिंग में आ जाता हूँ क्योंकि वो सब बॉट मारने में बिजी थे तभी।
गाड़ी?
आपने ध्यान दिया या नहीं दिया
अरे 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 वो भाई।
मुझे कमेंट्स में बताना जरूर, लेकिन ये वही POSEIDON X-SUIT वाले बंदे थे जिनकी मैंने यहाँ पे पेटी बना दी।
हाँ।
और ये बंदे
गाड़ी फोड़ दी।
ये बंदे उसी बॉट को मार रहे थे गाड़ी से आते हुए वक्त, जो बॉट राइट साइड में था। तो मैंने कहा था ना आपको ये बॉट आज बहुत कुछ करने वाला है कमाल। तो भाई
आपके पास है।
बॉट मारने के चक्कर में POSEIDON X-SUIT वालों की बलि चढ़ गई।
Attack the mark.
अब हमने काफी देर तक वेट किया, हमें ऐसा लगा कि पीछे वाले बंदे निकल गए होंगे, तो मैं यहाँ पे कवर फायर देता हूँ मिस टोक्यो को, क्योंकि मुझे लगा ऊपर इस बिल्डिंग में बंदे होंगे। और मिस टोक्यो पीछे जा रही थी गाड़ी लेने, और तभी तभी ये बंदे एक्चुअली में इस ऊपर वाली छत में कैंप कर रहे थे।
भैया। देखो कैसे कर रहा है भाई भाई भाई। एकदम पूरा कैंपर है पूरा कैंपर है।
मतलब हमने फाइट ली इतने सारे बंदों से अपार्टमेंट आके, और ये बंदे यहीं पे कैंप कर रहे हैं।
वो ज़्यादा ही लंबा कैंपर कर रहा है आपको नहीं जाने देंगे वो।
अब देखो भाई यहाँ पे क्या सीन होता है। ये बंदे आ जाते हैं यहाँ पे रस करने, मैं यहाँ पे बैठा हुआ था, मैंने सही टाइम का वेट किया कि कब ये बंदे अलग-अलग होंगे और कब मैं इनकी पेटी बनाऊंगा। पहले तो मुझे लगा ये तीन बंदे हैं सिर्फ, लेकिन क्योंकि देखो फुट्स भी मुझे सिर्फ और सिर्फ अभी दो ही बंदों के आ रहे हैं, तो मैंने सोचा ज्यादा ज्यादा तीन बंदे होंगे, लेकिन क्या स्कैम होने वाला है बस आप लोग खुद ही देखो, आपको पता चल जाएगा।
पहले तो मैंने इस बंदे को नॉक एंड फिनिश करके मिस्टोकियो का बदला लिया, उसके बाद सारे बंदे मेरे पे रस करते, मैं यहाँ पे आया। एंड भाई साहब लिटरली लिटरली मुझे पता भी नहीं चला ये बंदा यहाँ पे कब आया और इसने मेरी पेटी बना दी। तो ये बंदे अपार्टमेंट्स में भाई शुरू से लेके एंड तक कैंप कर रहे थे और जब हम आए अपार्टमेंट्स और जब हम अपार्टमेंट से जा रहे थे तब तक इन्होंने कैंप किया, नाक में दम कर दिया। लेकिन फ़िलहाल हम लोगों ने POSEIDON X-SUIT को मार दिया। उस बात पे एक लाइक बनता है, जो लोग भी नए चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और भाई साहब ऐसे कमाल के गेम प्ले देखने के लिए ना, जो लोग भी नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन दबा लो। जिन लोगों ने अभी तक एलन वॉकर की फ्री वाली POPULARITY सेंड नहीं किया तो जल्दी जल्दी से सेंड कर दो। हम लोग बहुत ही ज़्यादा करीब है twenty thousand Alan Walker popularity के। एटलीस्ट फिफ्टी थाउज़ेंड तो आज हो जानी चाहिए इस fifteen thousand sorry fifteen thousand thirteen thousand already हो गए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thanks for watching I love you all.